तो दोस्तों जो मैच कवर करने के लिए उनके बारे में बात करेंगे, लेकिन जो मैं फुल रिस्की टीम दिया, अभी रैंक देखो क्या चल रहा है, इक्यानवे रैंक चल रहा है, सत्ताईस हज़ार इतना मेंबर पे। अब देखते हैं आगे बेहतर जाना चाहिए। तो इस मैच को भी जो मैं कवर करने के लिए आया हूँ, इसमें भी मैं दूंगा फुल रिस्क की टीम, मजा आएगा। डेली के डेली मिनी जीएल क्या जीएल क्लीन स्वीप जा रहा है, जीएल विन हो रहा है सेम टीम से डेली। आज तीन मुकाबले कवर किया, तीनों के तीनों बेहतर गए इनसे पहले, यानी इतना स्क्रीनशॉट है कि मैं क्या बताऊं। तो अच्छा दिन आ चुका है, भगवान हम लोग पे थोड़ा सा दया तो कर रहा है। और अब देखते हैं ये इक्यानवे रैंक है, सारे लोग अच्छे रैंक लाएँ वो अच्छी बात है। क्लेश होता है, लोग कहते हैं भैया बहुत ज़्यादा आपकी टीम से क्लेश होता है, लेकिन मैं क्या करूँ भाई, आप किनको मना करूँ, आप वो ना खेले ये ना खेले, सारे आपस में भाई है। जीएल भी विन होता है तो इतना कम रुपया देता है, मिनी जीएल में भी इतना कम कि क्या बताएं, लेकिन हमें भी तो सहन करना पड़ता है। मैं खुद खेलूंगा तो आप सोच लो कितना प्रॉफिट करूंगा। बिना लाइनअप वाले मैच में तो मैच स्टार्ट होने से पहले अल्ट्रा क्लीन स्वीप रहता है, आपको पता है ना, कोई नहीं हरा पाएगा। लेकिन क्या करें, आप लोग हमारा भाई है तो आप लोगों का भी ख्याल रखना पड़ता है, और आप लोग सपोर्ट करते हो तो और भी मज़ा आता है। तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया जो है अभी खेल रही है मुकाबला आयरलैंड इलेवन। ये क्या है भाई? भाई आप लोगों को पता होगा अंडर 19 में जो हम कवर करें, Ireland under 19 versus India under 19, UAE under 19, South Africa under 19, New Zealand under 19, यानी एक अंडर 19 2022 में जो सीरीज चल रहा था सारे में जो कवर करें, बस उसी में से इसमें प्लेयर है जो टी टेन खेलेगा, तो मज़ा आएगा। दोनों टीमों का हम लोग देखेंगे स्कोर कार्ड, और लगभग मैं अच्छे खासे रिसर्च किया हूँ, लेकिन फुल रिस्क की टीम दूंगा। फुल रिस्क की टीम में लोगों को मज़ा भी आता है, होगा जीएल विन, मिनी जीएल, और अगर यदि ना लक साथ दिया तो क्या जाएगा, बस एक मिनी जीएल या जीएल का पैसा ही जाएगा। लेकिन ऐसा होगा नहीं, हम लोग कोशिश करेंगे बड़ा अमाउंट विन करने का। तो दोस्तों ऐसे मुकाबले को आप खेल रहे हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल में आपको ज्वाइन होना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। फाइनल टीम मिलेगी, इनके अलावा ऐसे मैच कवर करता हूँ जिनका लाइनअप नहीं आता है, उनका प्लेइंग इलेवन भी मिलता है, जिससे विनिंग के चांस अधिक बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते हैं, ये हो गया डिस्क्रिप्शन। इस डिस्क्रिप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा, इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहीं पर मिलेगी फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है, बहुत सारे लोग जीएल विन कर भी रहे हैं, और मैंने कई बार आप लोगों को फ्री में जीएल विन करवाया भी है। तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हैं, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है।
तो दोस्तों ऑस्ट्रिया टी टेन होता उसमें हम लोग सारे प्लेयर को पहचानते हैं। इनके अलावा ऑस्ट्रिया का इंटरनेशनल मैच भी सर्च करोगे गूगल पे सारे अपडेट मिल जाएगा। लेकिन अभी जो लास्ट मैच अभी थोड़े देर पहले खेले उस पर हम बात करेंगे। हालांकि टीम जो देंगे तो वो करियर रिकॉर्ड के आधार पे ही मैं देने वाला हूँ। फिलहाल आपको यही मैं समझाने का प्रयास करता हूँ। अब यहाँ पर तो ऑस्ट्रेलिया रंजीत सिंह टी टेन में बखूबी बेहतर खेलते हैं, क्या आयरलैंड इलेवन के सामने बेहतर खेल पाएंगे? खेलना चाहिए। कि उत्तमा जी की बात के कैप्टन वाइस हम लोग बनाया करते थे, आर सिगवाल टी टेन में बॉलिंग करते थे, ये यूसुफ, यानी सारे के सारे बेहतर प्लेयर अलग अलग टीम से खेलते थे और अलग अलग टीम पे कैप्टन वाइस दिया करते थे। अब यहाँ पर अपने एक ही टीम से लोग खेल रहे हैं तो किस प्रकार टीम बनाते हैं, ये है इनका बैटिंग लाइनअप जो अभी टी टेन खेला गया, इन्हीं के आधार पर आना चाहिए। इनकी गेंदबाजी देखोगे तो यहाँ पर गेंदबाजी देख सकते हो, डी एक्सटेन की बात की जाए काफ़ी बढ़िया ये गेंदबाजी करते, वैसे तो ये काफ़ी बढ़िया बल्लेबाजी भी कर लेते थे जब अलग अलग टीम से खेलते थे। आई दीदार की बात की है, थोड़ी सी पिटाई पड़ी, तेरह के एवरेज से एक विकेट जरूर लगे, ए यूसुफ एक विकेट लगे, जे जदरन कमाल के गेंदबाज है, डेथ ओवर में गेंदबाजी करते तो काफ़ी बढ़िया। ये इकबाल की बात की जाए, जब टी टेन खेलते थे तो ओपन आते थे और गेंदबाजी करते थे, लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो ये पांच गेंदबाज को यूज किया गया और आर सिगवाल जो टी टेन पे गेंदबाजी किया करता था इसे इंटरनेशनल मैच पे गेंदबाजी नहीं करता है। तो इससे हमें ये अंदाज़ा हो गया टी टेन के आधार पे और इंटरनेशनल के आधार पे टीम नहीं बनाएंगे। हाँ, हम लोग उनका रिकॉर्ड जरूर याद रखेंगे, लेकिन टीम जो बनाएंगे अभी जो टी टेन खेला जा रहा है ये इंटरनेशनल टी टेन इनके आधार पर बनाना चाहिए। अब चलिए हम लोग ज़्यादा कुछ बात नहीं करेंगे, मैं जो दूंगा एक जीएल का रिस्की टीम वो तो रहेगा ही। अब चलिए सेकेंड इलेवन जो है आयरलैंड का उनके ऊपर बात करते हैं। तो 2022 में ही खेला गया था ये आयरलैंड पूरे मतलब अंडर 19 आयरलैंड में बोलता अंडर 19 वर्ल्ड कप टाइप का हुआ था। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर देखो जे डिक्सन यहाँ पर आते थे, यहाँ पर दो नंबर पे यानी ओपन आते थे। जे कोक शायद नहीं है, टी ट्रैक्टर भी नहीं है, इनके अलावे एल डॉर्थी यहाँ पर मिल जाएंगे। लेकिन देखो यहाँ पर ये ओडीआई है, ओडीआई की तरह समझना। एम हेम सायर्स की बात करें एक गेंदबाज है, जे फोरबेस की बात करें यहाँ पर देख सकते हो एम शाहजाद ये रहा। इनकी गेंदबाजी देखी जाए तो देखो गेंदबाजी से आपको यहाँ पर ये अंदाज़ा लगेगा एम हिमसार जो गजब की ये गेंदबाजी करते, इतना गजब गेंदबाजी क्या बताऊं, बहुत इनकी गेंदबाजी मैंने लाइव देखा है, काफ़ी बढ़िया करते हैं। जे फोरबेस की बात करें काफ़ी बढ़िया। आर विल्सन, कुछ प्लेयर जो आयरलैंड अंडर नाइनटीन जो होता है इंटर क्या बोलता है उसको मैं, आयरलैंड प्रोविंशियल, हाँ प्रोविंशियल टी ट्वेंटी इसी प्रकार का होता है, तो वहाँ पर बहुत सारे प्लेयर वहाँ पर भी खेले हैं, तो उनका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। फैन कोड में भी उपलब्ध प्लेयर पे क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आयरलैंड वर्सेस जिम्बाब्वे अंडर 19 के बीच हुआ, उनका भी स्कोर कार्ड देख लेंगे। लेकिन अभी प्लेयर को जो मैं पिक करूंगा उस वक्त सारे प्लेयर के बारे में मैं बोल दूंगा। मैथ्यू हेमसार मैंने जितना बड़ाई किया वहां पर इन्होंने प्रदर्शन करके दिया, तीन विकेटें लेके।
एम सरजाद पाँच विकेटें लेके, क्या गजब की जे फोरबेस ने यहाँ पर एक विकेट लेके ऊपरी क्रम के गेंदबाजों को, लियाम को कोई विकेट नहीं मिला और विल्सन को भी कोई विकेट नहीं मिला। तो दोस्तों चलिए ज़्यादा स्कोर कार्ड नहीं देखेंगे, आपको भी ये सब स्कोर कार्ड आपको मिल जाएगा गूगल पे। चलिए सीधे कॉम्बिनेशन पे बात करेंगे, वीडियो बड़ा करके फ़ायदा है नहीं। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन देखेंगे, इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। इनके अलावे अभी जो अपडेट चल रहा है वो फ्री में टी शर्ट कैसे ले, सारे भाइयों को मैंने दिलवा दिया, ले लिए हैं फ्री में, जो अभी तक नहीं लिया वो भी आसानी से ले सकते हो। टेलीग्राम चैनल पर वीडियो पिन किया होगा उनकी सहायता से। इनके अलावे भी कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पर मैसेज करो ना, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों चलिए एक टीम ऑलरेडी मैं यहाँ बना के रखता हूँ, किस बेसिस पे बनाना चाहिए उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो ये अरीब की बात की यहाँ पर, तो ये ठीक ठाक है ऑप्शन, लेकिन एम चीमा खेलेंगे तो एम चीमा भी बढ़िया ऑप्शन हो जाएंगे। एम बुर्टन का ज़्यादा खास रिकॉर्ड है नहीं, तो ये अरीब को यहाँ पर मैं फिलहाल पिक करूँगा। इनके अलावा देखो नाथन एम सी गैर को यहाँ पर पिक करूँगा और कैप्टन वाइस भी दे सकते हो। नाथन एम सी गैर को ये स्पिन गेंदबाजी करते हैं और पॉल स्टेरलिंग लोग के साथ भी ये खेल चुके हैं, तो ओपन आना चाहिए और साथ में गेंदबाजी भी करना चाहिए। क्यों उत्तमाजी की बात किया, गजब का ये पहले ऑस्ट्रेलिया टी टेन में गजब की ये प्रदर्शन करते हैं। एन विजय शेखरा खेलेंगे तो इनके ऊपर ये बात रहेगी कितने नंबर पे आएंगे, तो वो बैटिंग लाइनअप के आधार पे, क्योंकि प्लेयर सारे अच्छे अच्छे हैं। ये सीरीज जो हो रहा है बस सारे बेस्ट बेस्ट प्लेयर के बीच हो रहा है। आर सिगवाल काफ़ी हार्ड हिटिंग करते हैं, क्या आयरलैंड इलेवन के खिलाफ कर पाएंगे? करना चाहिए, प्लेयर अच्छा है। इनके अलावा यहाँ पर देखा जाए मैं किसी अन्य को अभी फिलहाल पिक नहीं करूँगा, ए यूसुफ को यहाँ पर पिक करना चाहिए फिलहाल के लिए भी मैं। इस हयत स्पिन गेंदबाजी अच्छा खासा कर लेते हैं। स्टाइन की बात किया, गजब की गेंदबाजी करके आ रहे हैं। और बी खान खेलेंगे तो बी खान को पिक करेंगे, नहीं खेलेंगे तो अभी इनके ऊपर बात नहीं। जे फोरबेस को यहाँ पर मैं पिक करूँगा, इनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है, हालांकि गेंदबाजी ज़्यादा बेहतर करते हैं। इनके अलावा जे जद्रन काफ़ी बढ़िया है, ये डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे अगर यदि इनकी टीम पहले गेंदबाजी करती है तो। इनके अलावा इनको तो आप लोग पहचानते ही होंगे, मार्क सिप्सन की बात की जाए, लेकिन खेलेंगे तो एक बढ़िया चॉइस है। इनके अलावा मैथ्यू हिम सायर्स की बात की जाए तो इनको मैं पिक करूंगा, शुरुआती झटके देने की क्षमता इनके पास रहेगा। एम शहजाद आयरलैंड अंडर नाइनटीन पाँच विकेटें मैंने दिखाया, ये काफ़ी बढ़िया किया था। इनके अलावा देखो ये जो है ये प्रोविंशियल जो है उसमें ये खेले हैं, लेकिन खास प्रदर्शन नहीं रहा। इनके अलावा यहाँ पर सी रॉबर्टसन की बात करें, गजब की स्पिन गेंदबाजी करते हैं, जो आयरलैंड अंडर नाइनटीन का मैच मैं कवर किया था, याद होगा तो आपको पता है, एक ही ओवर में इन्होंने दो झटके दिए थे, उनके बाद टोटल इन्होंने तीन से चार विकेटें ले गए थे। तो यहाँ पर रॉबर्टसन को यहाँ पर पिक करूँगा। अब यहाँ पर एक चॉइस जो बचता है उनको कहाँ पिक करना चाहिए और किनको पिक करना चाहिए, सॉरी यहाँ पर एक भी चॉइस नहीं बच रहा है, फिलहाल के लिए हमारा ये टीम बन रहा है। लेकिन यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक इनके प्लेयर को यहाँ पर कम करूँगा और ओपन जो आ सकता है इनके टीम की तरफ से, जे विल्सन अगर यदि ओपन आता है तो जे विल्सन को मैं पिक करूंगा और जे डिक्सन भी एक बढ़िया चॉइस है तो उनको मैं पिक कर सकता क्योंकि सात चार का कॉम्बिनेशन बताऊँ बनाऊंगा और आयरलैंड के पक्ष में ज़्यादातर टीम बनाऊंगा। तो यहाँ पर हम ये ऐसा कर सकते हैं, इस हयात को यहाँ पर ड्रॉप करके यहाँ पर जे डिक्सन को यहाँ पर पिक कर लेंगे, ऐसा हमारा टीम हो जाएगा। इनके अलावा क्यू उत्तमाजी के ऊपर भी मैं रिस्क ले सकता हूँ, वो निर्भर करेगा टॉस पर। तो फिलहाल के लिए ये टीम हमारा बचता है। कैप्टन भास की बात की जाए तो नाथन एम सी गेयर को मैं यहाँ पर कैप्टन दिया हूँ। वीसी की बात की जाए तो यहाँ पर वीसी मैं मैथ्यू हेम सायर्स को यहाँ पर दूंगा। फिलहाल के लिए ये टीम आप सेव करके रख लो, ये टीम बिल्कुल भी फाइनल नहीं है, फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम चैनल पे आ जाएगी। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ।